में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Normet Tablet दो एंटीबायोटिक्स से मिलकर बना है। इसका उपयोग बैक्टीरिया और परजीवी संक्रमण के उपचार में किया जाता है। यह दांतों, फेफड़ों, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल संक्रमण, मूत्र और जननांग पथ में होने वाले जीवाणु संक्रमण की एक विस्तृत श्रृंखला का प्रभावी ढंग से इलाज करता है। Normet Tablet को खाने के साथ सबसे अच्छा लिया जाता है। बेहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लें। अनुशंसित खुराक से अधिक न लें, क्योंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पड़ सकते हैं। यदि आप एक खुराक भूल जाते हैं तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें। उपचार पूरा किया जाना चाहिए, भले ही आप पूरी तरह से ठीक होने के लिए बेहतर महसूस करें। इस दवा के कुछ दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे मतली, उल्टी, पेट दर्द, भूख न लगना, चक्कर आना और सिर दर्द। ऐसे किसी भी दुष्प्रभाव को दूर करने के लिए स्वस्थ संतुलित आहार खाने और खूब सारे तरल पदार्थ पीने की सलाह दी जाती है। यदि कोई भी दुष्प्रभाव बढ़ जाता है तो तुरंत अपने चिकित्सक से परामर्श करें। यदि आप किसी भी एलर्जी प्रतिक्रिया, चकत्ते, खुजली, सूजन, सांस की तकलीफ आदि का अनुभव करते हैं तो आपको तत्काल चिकित्सा सहायता लेनी चाहिए। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपके लीवर या किडनी में कोई समस्या है। इसके अलावा अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप किसी स्वास्थ्य स्थिति के लिए कोई दवा ले रहे हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले डॉक्टरों से सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं। यह आमतौर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है, लेकिन अगर आपको नींद या चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। यदि आप दवा से एलर्जी जानते हैं तो इस दवा का उपयोग करने से बचना चाहिए। दवा के प्रभावी ढंग से काम करने के लिए उपचार के दौरान उचित आराम करने की सलाह दी जाती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।